दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी औषधि के बारे में जिसका प्रयोग प्रमुख रूप से शरीर में मौजूद अतिरिक्त गर्मी को दूर करने के लिए किया जाता है। आमतौर पर इसे मैदे मसाने की गर्मी को दूर करने वाली बहुत ही लाभकारी औषधि माना जाता है, परंतु यह औषधि मैदे मसाने की गर्मी को दूर करने के साथ साथ कब्ज की अवस्था में भी बहुत अधिक लाभ प्रदान करती है। त्वचा में प्राकृतिक रूप से निखार लेकर आने का कार्य करती है। केवल इतना ही नहीं, पुरुषों व महिलाओं के प्रजनन अंगों से संबंधित विभिन्न प्रकार की समस्याएं, विभिन्न प्रकार की कमजोरी को भी इसके माध्यम से, इसके प्रयोग के माध्यम से दूर किया जा सकता है। तो कौन सी है वो दवा, क्या कुछ इसके लाभ हैं, किस प्रकार इसे प्रयोग किया जाता है और इसे प्रयोग करते समय किन किन सावधानियों का आपको विशेष तौर पर ध्यान रखने की आवश्यकता है, इन सभी के विषय में आज के इस वीडियो में मैं विस्तार के साथ आप सभी के साथ चर्चा करने वाला हूं। साथ ही साथ आपको यह भी बताऊंगा कि मैं अपने क्लिनिक के ऊपर, अपने रोगियों के ऊपर किस कंपनी की कौन सी दवा प्रयोग करता हूं, अर्थात कौन कौन सी कंपनियों की दवा मैं अपने क्लिनिक पर प्रयोग करता हूं, इसके विषय में भी आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को जानकारी उपलब्ध करवाने वाला हूं। तो चलिए बिना देर के प्रारंभ करते हैं। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं गोंद कतीरा की। जी हां, आप सभी ये लाभ गोंद कतीरा से प्राप्त कर सकते हैं, बस आपको इसे प्रयोग करने का तरीका पता होना चाहिए। दरअसल गोंद कतीरा, कतीरा अर्थात एस्ट्रेगेलिस की जड़ से निकलने वाले रस के जमने से प्राप्त होता है। आप इसे बड़ी ही आसानी से अपने आसपास के पंसारी अर्थात आयुर्वेदिक दवा की दुकानों से प्राप्त कर सकते हैं या फिर आप इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। कुछ अच्छे गोंद कतीरा के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उपलब्ध करवा दूंगा। यह औषधि विशेष तौर पर शरीर में मौजूद अतिरिक्त गर्मी को दूर करने के लिए प्रयोग की जाती है। शरीर में या फिर पाचन तंत्र में अतिरिक्त गर्मी का बने रहना, पेशाब का बहुत अधिक पीला आना, पेशाब में पीलेपन की शिकायत, तेजाब, एसिडिटी की समस्या, इसी के साथ कब्ज की अवस्था में भी यह औषधि बहुत ही लाभकारी परिणाम दिखाती है। परंतु इसे प्रयोग करते समय आपको थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता है, वरना आपको लाभ के स्थान पर और अधिक कब्ज का सामना करना पड़ेगा। उसके विषय में मैं आपको वीडियो के आगे वाले हिस्से में बताऊंगा, तो वीडियो देखते रहिएगा। इसके अलावा प्राकृतिक रूप से शारीरिक बल और ऊर्जा में यह वृद्धि करती है। पुरुष जननांगों को विशेष तौर पर बल प्रदान करने का यह कार्य करती है। अगर पित्त की अधिकता के चलते पुरुष जननांगों से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या है, उसमें इसका प्रयोग बहुत ही लाभकारी और बहुत ही शीघ्र परिणाम दिखाता है। वहीं महिलाओं को भी इसके प्रयोग से लाभ की प्राप्ति होती है। ना केवल उनके जननांगों को यह बल प्रदान करती है, बल्कि ऐसी महिलाएं जिनके स्तनों का विकास नहीं हो पाया है, उन्हें इसके प्रयोग से लाभ की प्राप्ति करवाई जा सकती है। इसके अलावा बाह्य तौर पर भी इसे प्रयोग करने पर त्वचा के प्राकृतिक वर्ण में यह निखार करने का कार्य करती है, त्वचा पर खिंचावट लेकर आने का कार्य करती है, कसाव लेकर आने का कार्य करती है, साथ ही साथ त्वचा के वर्ण में भी यह निखार लेकर आती है। वहीं अपनी शीतल प्रकृति होने के चलते व्यर्थ की घबराहट, बेचैनी का बने रहना, गर्मी की अधिकता के चलते चक्कर या बेहोशी आने की अवस्था में भी इसका प्रयोग लाभदायक परिणाम दर्शाता है। वहीं पुरुषों में धात की समस्या हो, स्वप्न दोष की अवस्था हो या फिर शीघ्र पतन की ही समस्या क्यों ना हो, ऐसी सभी समस्याओं में इस औषधि का प्रयोग लाभकारी परिणाम दर्शाता है। चलिए अब जान लेते हैं इसे प्रयोग करने की विधि के बारे में। उसके पश्चात गोंद कतीरा को प्रयोग करते समय बरते जाने वाली विशेष सावधानियों के विषय में भी मैं आपको बताऊंगा और उन्हें जानना बहुत अधिक आवश्यक है। इसे प्रयोग करने के लिए रात्रि के समय लगभग एक छोटी चम्मच की मात्रा में पानी में भिगोकर आप रख दें। फिर सुबह इसके पानी को गिराकर बचे हुए गोंद कतीरा को आप खा लें। परंतु यहाँ आपको ध्यान ये रखना है कि इसके साथ कम से कम एक गिलास सादा या ठंडा पानी आपको ज़रूर पीना है, क्योंकि अगर इसके साथ पर्याप्त मात्रा में पानी ना पिया जाए तो यह भयंकर कब्ज की स्थिति भी उत्पन्न कर सकता है। इस बात का आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है। धीरे-धीरे आप इस मात्रा को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा गोंद कतीरा के विषय में एक विशेष सलाह मैं आपको देना चाहूँगा। इसे खरीदते समय आप हमेशा ध्यान रखें, अच्छी क्वालिटी का ही गोंद कतीरा खरीदें, चाहे आपको उसके लिए कुछ अतिरिक्त पैसा ही क्यों ना देना पड़े, परंतु हमेशा अच्छी क्वालिटी का ही गोंद कतीरा खरीदें। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। जहाँ तक बात है बाह्य प्रयोग की, तो पानी में भिगोकर गोंद कतीरा को आप अपनी त्वचा पर लगा सकते हैं। बाह्य रूप से इसका इस प्रकार प्रयोग किया जा सकता है। वहीं जलने की अवस्था में भी गोंद कतीरा का आज के समय प्रयोग होना प्रारंभ हो चुका है, तो वहाँ भी इसके प्रयोग से लाभ की प्राप्ति होती है। अब आते हैं एक दूसरे विषय के ऊपर। मैंने आप सभी से अपनी कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से पूछा था कि क्या आप लोग जानना चाहते हैं कि मैं अपने क्लिनिक पर कौन-कौन सी आयुर्वेदिक दवा कंपनी की दवाइयाँ सबसे अधिक प्रयोग करता हूं, तो आप में से 80% से भी अधिक लोगों ने हाँ में जवाब दिया। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं अपने क्लिनिक पर किस-किस दवा कंपनी की कौन-कौन सी दवाइयाँ मैं प्रयोग करता हूं। जहां तक बात है चूर्ण आदि के विषय में, आमतौर पर अधिकतर चूर्ण, ध्यान से सुनिए, अधिकतर चूर्ण मैं खुद से पिसवा कर प्रयोग करता हूं, परंतु जब कभी मुझे आवश्यकता होती है तो डाबर, व्यास या फिर सरमायु कंपनी के चूर्ण ही मैं प्रयोग करता हूं। वहीं टैबलेट के रूप में प्रयोग होने वाली विभिन्न वटी, गुटिका, रस रसायन अधिकतर समय मैं ऊंझा, धूत पापेश्वर, डाबर या फिर सरमायु कंपनी की प्रयोग करता हूं। वहीं भस्म आदि की जब बात आती है तो मेरा विश्वास केवल ऊंझा, झंडू और सरमायु कंपनी के ऊपर है। वहीं स्वर्ण भस्म या फिर अन्य महंगी औषधियाँ जिनको बनाने के लिए स्वर्ण आदि का प्रयोग किया जाता है, वहाँ भी मैं केवल ऊंझा, झंडू और सरमायु कंपनी की ही दवाइयाँ प्रयोग करता हूँ। कुछ महत्वपूर्ण दवाइयों के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करवा दूंगा। अगर आप जानने के इच्छुक हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आशा करता हूं आपको मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक लोगों पास शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव, अपने सवाल मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी आज्ञा चाहता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।